राजस्थान में लोकसभा चुनाव के लिए आज नामांकन की पहली चरण की अंतिम दिन चल रहा है। तमाम जयपुर, जयपुर ग्रामीण, इन सब सीटों पर नामांकन की आज आखिरी डेट है। ऐसे में ये माना जा रहा है कि जो चुनाव है धीरे धीरे तेज हो रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं जयपुर शहर से जो कांग्रेस ने जिनको टिकट दिया था, बाद में टिकट इन्होंने वापस किया, तमाम सारी बातें सुनील शर्मा जी, इनसे समझते हैं पूरा मसला क्या था और क्या अपडेट है। ABPLIVE पर स्वागत है।
धन्यवाद पांडे साहब, धन्यवाद। पांडे साहब, मुद्दा ये था कि जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा जो परिवार है पिचासी साल से कांग्रेस के लिए, विशेषकर गांधी और नेहरू के उस विचार को लेकर जो समावेशी भारत का विचार है, जिसके अंदर हर जाति, हर धर्म, हर वर्ग के लोगों को साथ लेकर चलने की बात थी, उस समावेशी भारत की उस विचार को लेकर मेरा परिवार पिचासी साल पहले कांग्रेस के अंदर आया। मेरे जो पिता थे आचार्य पुरुषोत्तम उत्तम, उन्होंने भरसक प्रयास किया और वो इवन काल कोटरी तक में बंद रहे। मेरे ब्रदर कांग्रेस के अध्यक्ष बने और जयपुर जिला कांग्रेस का कार्यालय भी उनके नाम से है। इसके तो ये जो सब चीज़ें थी, मेरी खुद की पृष्ठभूमि, 25 साल में पीसीसी मेंबर रहा, मैं ट्रेनिंग डिपार्टमेंट का चेयरमैन रहा। मेरा सौभाग्य है कि मैंने कांग्रेस के सारे वक्ताओं को, प्रवक्ताओं को प्रशिक्षित किया, मीडिया को भी, सोशल मीडिया सेल का भी मैं चेयरमैन रहा और कांग्रेस, जो प्रदेश कांग्रेस के अंदर जो पुराना वॉर रूम है वो भी मेरा ब्रेन चाइल्ड था, वो भी मैंने बनाया। और सबसे इंटरेस्टिंग बात थी कि कांग्रेस जब भी अपना कोई स्ट्रेटाइजेशन करती थी या असेंबली का इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट करती थी तो मेरे कार्यालय से करती थी। स्ट्रेटाइजेशन भी मेरे ऑफिस के अंदर, मेरी मतलब मेरे संस्थान के अंदर ही वो किया जाता था। पर मेरे लिए दुर्भाग्यपूर्ण स्थितियाँ ये थी कि मैंने टिकट नहीं मांगा, पार्टी के सब लोगों ने मिलकर सर्वसम्मति से हर इंसान, हर एमएलए, एक भी एमएलए ये कह दे कि उसने मुझे इस बारे में बहुत ज़्यादा दबाव नहीं बनाया था, मैं सियासत छोड़ दूंगा। आप हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने मुझसे कहा, हमारे माननीय जो हमारे अखिल भारतीय कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी उन्होंने कहा, और पूरे कांग्रेस का सारा जो ग्रास रूट वर्कर था उसने मुझे कहा मुझे चुनाव लड़ना चाहिए, तो मैंने चुनाव लड़ने के लिए सहमति दे दी। अब यहाँ प्रश्न एक है कि जिस परिवार ने पूरे पिचासी साल कांग्रेस के लिए लगा दिया, अगर उसकी प्रतिबद्धता खबर, उस गांधी और नेहरू दर्शन जिसको मैंने हर जगह, क्योंकि भारतीय परंपरा शास्त्रार्थ की परंपरा, तो मेरा विचार ये था कि इस गांधी का जो समावेशी भारत का दर्शन है इसको मैं हर मंच पे लेके जाऊंगा, भले दक्षिण पंथ का मंच हो चाहे वाम पंथ का मंच हो। तो मैं दक्षिण पंथ के एक मंच पे गया।
अब अब उसी बातें हैं, आपका जो डीएनए है वो पूरा कांग्रेसी है। आपके पिताजी, भाई, आप लगातार पचासी सालों से कांग्रेस में रहे, अभी भी कांग्रेस में। आपका मैंने कल वीडियो देखा, आपने कहा कि नकली बच्चा असली बच्चा, मुझे दर्द है इसलिए मैंने टिकट वापस कर दिया।
क्या वजह है कि इतना बड़ा करियर, इतनी बड़ी आपकी जो संबंध रहे कांग्रेस से, छोटी सी एक प्लेटफार्म की चर्चा को लेकर के टिकट काटना पड़ा, विवाद हुआ, दिल्ली तक बात हुई, कहा गया रिव्यू हो रहा है उस पर, स्टेट की जो कांग्रेस है वो उसके आपके साथ क्या खड़ी रही, उन्होंने क्या कहा, उनका क्या रिएक्शन रहा?
देखिए, मेरे लिए स्वाभिमान बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और, और व्यक्ति अगर उसका स्वाभिमान नहीं है, उसमें गैरत नहीं है, तो मैं मानता हूँ फिर वो व्यक्ति ही नहीं है। तो अगर, अगर मेरी क्रेडिबिलिटी के ऊपर कोई क्वेश्चन उठा रहा है, देखिए राजस्थान के आप किसी भी इंसान से सुनील शर्मा के बारे में बात कीजिएगा, वो आपको कहेगा सुनील शर्मा कांग्रेस के लिए एक असेट है। अगर एक भी आदमी मुझे लाइबिलिटी बता दे राजस्थान में, मैं वैसे ही सियासत छोड़ दूंगा। देखिए आपने इसको देखा भी, मैं नैतिकता में बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ, आई बिलीव इन मॉरलिटी। मैं उस मैं लाल बहादुर शास्त्री को उस लीग से आता हूँ कि जहाँ अगर कोई भी अगर रेल का एक्सीडेंट होता है और अगर रेल का एक्सीडेंट होता है और अगर हालांकि रेल मंत्री खुद ड्राइव नहीं करता मगर नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देता है। मैं उस लीग से हूँ, मेरे लिए पद प्रतिष्ठा कोई मायने नहीं रखता। मैं उस दर्शन से प्रभावित था, गांधी के दर्शन से और नेहरू के दर्शन से, और यही मेरे परिवार और मेरा कांग्रेस में होने का कारण है। अगर मेरी प्रतिबद्धता पर कोई प्रश्न उठाता है और उस प्रतिबद्धता को सो कॉल्ड ऐसे लोग जो सुविधा भोगी राजनीति करते हैं, जो खुद आज भी आप ऐसा करिएगा, आज भी आप एक संजय दीक्षित का एक ट्वीट आया है, जहाँ संजय दीक्षित के ट्वीट के अंदर ये लिखा है कि शशि थरूर कोची टीम के मामले में उनकी मदद से रिस्टोर हुए हैं, जो खुद इस ढंग से मुलव्विस। आप संजय दीक्षित के ट्वीट को पढ़िए, संजय दीक्षित ने दो तीन दिन पहले भी ट्वीट किया है कि किस ढंग से उनसे वो बार्गेन कर रहे थे, जिसके बारे में मैंने कल प्रेस को बताया कि आप संजय दीक्षित, वो आप बताइए मुझे, ये इन लोगों का ऐसा एक दूसरे ग्लव्स इन हैंड थे और ये मुझ पे आरोप लगा रहे हैं। तो ये मैं, मुझे ये लगा कि अगर मेरे कारण पार्टी को एक भी वोट का लॉस होता है तो मैं अपने, मैं मेरी पार्टी को नुकसान नहीं करूंगा, भले मुझे नुकसान सहना पड़े। और देखिए, मैं वैसे भी कोई पद प्रतिष्ठा के लिए कभी भी पीछे नहीं भागा। जयपुर के अंदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की जितनी प्रतिष्ठा होती है, ईश्वर ने मुझे वैसे ही दे रखी है। I never ever been run behind any post, any position. तो
Sunil ji, बाजार में चर्चा है, हम लोग रिपोर्टिंग कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि कांग्रेस ने इस बार किसी भी ब्राह्मण को टिकट नहीं दिया। आपको दिया था जयपुर से, भाजपा ने भी शर्मा को उतारा, आपका टिकट काटा गया, जो भी रहा, जो मुद्दा रहा, सब आपके सबके सामने है। आपको क्या लगता है कहीं ये सब मैटर तो नहीं बातें रही उसमें, कास्ट वाला कोई इशू रहा?
नहीं, देखिए, ऐ- ऐसा सीधा तो प्रत्यक्ष आप नहीं कह सकते। हालांकि वो एक अलग बात है कि कुछ जो कट्टरपंथी जो लोग हैं वो ये चाहते हैं कि जो कांग्रेस है ये गांधी और नेहरू के रास्ते को छोड़ के और पेरियार का रास्ता पकड़ ले। तो अगर ऐसा कुछ है, और वो ऐसे लोग कांग्रेस में काफ़ी जगह अभिभावी भी हो गए हैं, वो, वो ताकत भी लगा रहे हैं, और कुछ कट्टरपंथी ऐसे लोग जो कि कट्टरपंथी हैं असलियत में, वो वामपंथ का चोला पहन के बैठते हैं। और मेरे खिलाफ जो अभियान चला उसके अंदर यही दोनों वर्ग शामिल थे।
और दुर्भाग्य है कि कांग्रेस ये ये जो लोग हैं ये कांग्रेस के दुश्मन हैं, कांग्रेस के फिफ्थ कॉलमिस्ट हैं, ये कांग्रेस को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। देखिए, अच्छी तरह समझ लीजिए, कांग्रेस का मायना है छत्तीसों कौम, कांग्रेस का मायना है हर वर्ग, हर, देखिए, नए देश किसी एक भाषा से चल सकता, न धर्म से चल सकता, न जात से चल सकता। देश तो एक सांझे सपने से चलता है और अगर सांझे सपने को अगर तोड़ने की बात अगर आ रही है तो मैं मानता हूँ कि ये, ये तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थितियाँ होंगी। और, और कांग्रेस और राष्ट्र दोनों का जो शुभत्व है वो इसी में निहित है कि हम इस गांधी और नेहरू के रास्ते को पकड़ें, समावेशी भारत के रास्ते को पकड़ें। 140 करोड़ लोगों की जय के अंदर ही भारत की जय है। उसमें फिर ब्राह्मण भी हैं, उसके अंदर फिर मुसलमान भी हैं, तो उसके अंदर दलित भी हैं, तो उसके अंदर ओबीसी भी हैं। हमें हर जाति और वर्ग को लेना पड़ेगा और यही भारत के कल्याण का मार्ग है। मगर कुछ लोग कांग्रेस को गलत राह पे ले जाना चाहते हैं, मगर हम, मेरा ये रहेगा एक अदने से कार्यकर्ता के रूप में कि गांधी और नेहरू के रास्ते पर लौटाने के लिए हम सब लोग मिलकर प्रयास करें। मैं अपने वो चिड़िया की चोंच वाला जो प्रयास है, जंगल में आग लग रही थी, चिड़िया चोंच से पानी डाल रही थी, मैं भी पानी डालने की कोशिश करूंगा कि कांग्रेस गांधी और नेहरू का मार्ग ही रखे।
शशि थरूर के मामले में यहाँ के किसी नेता से आपकी बात हुई, किसी का फ़ोन आया हो जब शशि थरूर का ट्वीट हुआ, क्या रिएक्शन था यहाँ के लीडरशिप का, कुछ रहा उसमें?
देखिए, अगले एक दो दिन बाद मैं आपको इस बारे में बताऊंगा। मैं इस बारे में शोध कर रहा हूं कि शशि थरूर ने आखिरकार ऐसा किया क्यों, क्योंकि शशि थरूर की यहाँ पे एक यूनिट है जहाँ जो, जो वो उनसे बात कर सकते थे, सुनील शर्मा के बारे में उनसे पूछ सकते थे। वहाँ शशि थरूर ने ऐसा किया, कुछ एक इसमें मुझे तो एक बहुत बड़े षड्यंत्र की बू आ रही है, एक बहुत बड़े नेता हैं वो उसमें इन्वॉल्व हैं। और आप ये सोचिएगा कि सुनील शर्मा इतना बड़ा आदमी नहीं है कम से कम कि चार दिन तक इस देश के अंदर नेशनल ट्रेंड चलता रहे सुनील शर्मा। तो सुनील शर्मा अगर चार दिन तक नेशनल ट्रेंड चल रहा है तो इस देश के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो पेड ट्वीट्स करते हैं। आपको पता है कि ट्वीट्स की अपनी दरें हैं, दस हज़ार आपके फॉलोअर्स हैं तो एक अलग दर है, तीस हज़ार के फॉलोअर की अलग दर है, पचास हज़ार वालों की अलग है, एक लाख अगर आपके फॉलोअर्स हैं तो आपकी दर बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे कुछ लोगों के ट्वीट्स बिल्कुल, ऐसे कुछ लोगों ने ट्वीट्स का उसमें काफ़ी, मतलब अगर आप उसकी पूरी अगर कलेक्टिव अगर आप देखेंगे तो एक करोड़ रुपए से ज़्यादा उस पर खर्च किया गया है उन ट्वीट्स के अंदर।
कैंपेन चला गया आपके खिलाफ।
और ये मैं मानता हूँ कि ये एक वास्तव में बहुत ही एक जघन्य चीज़ है कि असल कांग्रेस के लोग जो पिचासी साल से प्रतिबद्ध थे उनको आप प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहे हैं। और जो कल तक जो कल तक भाजपा के सांसद थे, जो कल तक भाजपा के साथ काम कर रहे थे।
मैं उसी उसी सवाल पे आता हूँ कि चूरू में तीस चालीस सालों तक एक पार्टी एक दल में रहने वाले नेता कांग्रेस में आते हैं, उनको टिकट मिल जाता है, कोटा में मिल जाता है। आपका थोड़ा सा वो जोड़ करके दिखाया गया कि जयपुर डायलॉग को आप चला रहे थे, आप उसके तमाम उसमें जो चीज़ें आई उसके लिए आप आपको टिकट वापस करना पड़ा। क्या पूरा इसमें लगता है आपको कहीं वो जो आप बता रहे हैं ट्रेंड चलाया गया, जो चीज़ें रही, उसमें क्या इन्वॉल्वमेंट रहा, क्या लगता है आपको?
नहीं, पहली बात तो बता दूं, मैं जयपुर डायलॉग जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो यूट्यूब चलाता है उससे मेरा कोई लेना देना कभी भी नहीं रहा। अब देखिए मैंने टिकट भी लौटा दिया है और सत्य जो है वो अब उसको आप परेशान कर सकते हैं, पराजित नहीं कर सकते। उस यूट्यूब चैनल से मेरा कोई लेन देना कभी भी नहीं रहा और न उसको चलाने वाली जो कंपनी है उससे मेरा लेन देना रहा। उसको चलाने वाली कंपनी के दो डायरेक्टर हैं, संजय दीक्षित और श्रोत्रिय दीक्षित, और ये आपके मिनिस्टर ऑफ कॉमर्शियल अफेयर की वेबसाइट के ऊपर बहुत ही स्पष्ट है। मगर यहाँ एक चैरिटी, एक चैरिटी और वो भी तब की जिस ज़माने में वो कांग्रेस के अपने मित्रों के साथ मिलकर काम करते थे। ये चैरिटी उस दौर की है और उसमें भी मेरा भी आज की तारीख के अंदर कोई लेना देना नहीं है। मैं अगर आप मेरा डिन देखेंगे, मेरा जो डायरेक्टर इंफॉर्मेशन देखेंगे, वो मेरे डिन के अंदर कोई जयपुर डायलॉग नाम की कंपनी नहीं है। आप, आप, आपको मैं उसका प्रमाण भी दे दूंगा। और ये तो सरकार की वेबसाइट आप देख लीजिए, अगर मेरे डिन में उनका नाम आ रहा है तो मैं उसका हूँ ना, मैं हूँ ही नहीं, मेरा नाम है ही नहीं उसके अंदर। आप केवल पुरानी 2016, 17, 18 का कोई आप लेके आ गए, जब वो भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी थे उस जमाने के अंदर आप अच्छे से समझ सकते हैं, न तो वो यूट्यूब चैनल चलाते थे और न वो ऐसा विश्वमन करते थे, क्योंकि उस जमाने में सरकार के अंदर, और सरकार कांग्रेस की थी, अगर कर रहे थे तो कांग्रेस सरकार ने उन्हें बर्खास्त कर दिया होना चाहिए था कि आप पॉलिटिकल, आप क्योंकि आईएएस अधिकारी को एपॉलिटिकल रहना होता है, तब तक वो कोई पॉलिटिकल बात नहीं कर रहे थे जब तक वो सरकार में थे। मैं तो चैरिटी में उससे भी पहले था। अब बात है कि आप उसका एक पुराना एक कोई निकाल के अगर आप मेरे को बदनाम करने की चेष्टा कर रहे हैं तो ये आप समझ सकते हैं कि उसके क्या मोटिव रहे होंगे, क्या उनके इंटेंशंस रहे होंगे। ये पूरा एक षड्यंत्र था और ये इस षड्यंत्र के अंदर वो लोग शामिल हुए हैं जो खुद बकौल संजय दीक्षित जी के ट्वीट के खुद उनके साथ मुलव्विस थे, कोची फ्रेंचाइजी के अंदर उनके साथ मुलव्विस थे। आज, आज आप पढ़िए, आज मैंने सुबह मैंने मेरे को किसी ने भेजी है संजय दीक्षित की एक ट्वीट, आप पढ़िएगा, आपको पता लग जाएगा कि शशि थरूर कोची ट्वीट के अंदर वो सुनंदा पुष्कर को पार्टनर बनाना चाहते थे और उस जमाने के जो श्रीनिवासन थे वो शायद कुछ समस्या कर रहे थे, तो उसके लिए जब संजय दीक्षित से वो बात कर सकते हैं, उनकी मदद के लिए गुहार कर सकते हैं, खुद संजय दीक्षित ये लिख रहे हैं, आप देखिए आज का ट्वीट, आप वो मुझ पर आरोप लगा रहे हैं कि मैंने केवल स्पीच दे दी। और इस, अच्छा ये बताइएगा कि गांधी जब सावरकर से जाके मिल सकते हैं, नेहरू जब इकबाल को, जो पाकिस्तान के एक फिलोसफिकल फादर हैं, उनसे कॉरेस्पॉन्डेंस कर सकते हैं, उनसे पर्सनली भी मीट कर सकते हैं, क्योंकि विमर्श एक परंपरा है कांग्रेस की कि मैं विमर्श करूं और आपको अपनी बात पे कायल करूं। भारतीय दर्शन के ऊपर आप जो हमारा जो चिंतन है कांग्रेस का मूल जो चिंतन है, समावेशी भारत का जो चिंतन है, मैं उससे आपको कायल करूं। अगर मैं किसी दक्षिण पंथ के मंच पर भी गया और जाके मैं बोल के क्या है इसको तो आप सुनिए, अगर मैं वहां जाके ये कह रहा हूं कि राष्ट्रवाद की जगह राष्ट्र प्रेम होना चाहिए, अगर मैं वहाँ जाके कह रहा हूँ कि कोई भी धर्म किसी भी देश को एक रखने का माध्यम नहीं हो सकता, अगर मैं वहाँ जाके कह रहा हूँ कि किसी भी ढंग की जो फंडामेंटलिज्म है वो अंत में देशों को गर्त में ले जाती है। मैं अगर ये कहता हूँ कि उग्र राष्ट्रवाद हिटलर में जैसे जर्मनी के साथ लहू लुहान हुआ, वैसे वैसे दुष्परिणाम लेके आता है। अगर वहाँ जाके अगर मैं बात कह रहा हूँ कि अंत में भारत को अगर प्रगति पथ पे जाना है तो समावेशी राष्ट्रवाद को अपनाना होगा। मैं अगर वहाँ जाके कह रहा हूँ कि युवाओं के पास साइंटिफिक टेम्परामेंट के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो मैं मानता हूं कि मैं उस गांधी और नेहरू के दर्शन को लोगों तक लेके जा रहा हूं और दक्षिण पंथ के मंच के ऊपर जाके अगर मैं दक्षिण पंथ को पराभूत कर दूं, उनका हृदय परिवर्तन कर दूं, तो मैं मानता हूं मैंने कांग्रेस की सेवा की, मैंने गांधी के दर्शन की सेवा की, मैंने नेहरू के दर्शन की सेवा की। और अगर गांधी और नेहरू के दर्शन को आगे ले जाना पाप है तो मैं फिर पापी हूं, अगर वो अपराध है तो फिर मैं अपराधी हूं।
एक आखिरी सवाल है, कांग्रेस के साथ रहेंगे? कोई बात हुई दिल्ली किसी बड़े नेता से आपकी इस पूरे घटनाक्रम को लेकर?
देखिए, मैं कांग्रेस में रहूंगा और कांग्रेस में रहकर गांधी और नेहरू की बात करूंगा। मैं जो लोग कांग्रेस को पेरियार कांग्रेस बनाना, कांग्रेस पेरियार बनाना चाहते हैं या कांग्रेस माले बनाना चाहते हैं, मैं कोशिश करूंगा, मेरा छोटा सा ही प्रयास हो, मैं प्रयास करूंगा कि कांग्रेस अपने मूल रास्ते पर लौटे, गांधी के रास्ते पर लौटे, नेहरू के रास्ते पर लौटे, समावेशी भारत के रास्ते पर लौटे। और यही कांग्रेस का, इससे कांग्रेस का मार्ग प्रशस्त होता है और इसी से हमारा राष्ट्र का भी वो सपना साकार होता है जिस सपने के चलते हजारों लाखों लोग आज़ादी के आंदोलन के अंदर जेल गए थे।
तो ये थे हमारे साथ है सुनील शर्मा, जो जयपुर से, जिन्हें कांग्रेस ने प्रत्याशी बनाया था, लेकिन विवाद हुआ, उसके बाद इनका टिकट बदला गया और यहाँ पर अब किसी दूसरे नेता को टिकट दिया जा चुका है। ABPLIVE के लिए संतोष पांडे, जयपुर।